Hey guys, welcome back to my channel. Mahindra Motors ने ना फाइनली उनकी scorpio के अपडेटेड वेरिएंट scorpio classic को इंडिया में रिवील कर दिया है और महिंद्रा ने ना इसमें काफी सारे चेंजेस करे। इसके डिजाइन में देखो, इसके इंटीरियर में देखो या इसकी इंजन पावर में देखो। तो आज के इस वीडियो में मैं ना scorpio classic और पुरानी वाली scorpio में आपको डिफरेंसेस बताने वाला हूँ। तो बात करें इनके लुक्स की, तो scorpio classic में ना आपको नई वाली scorpio एन जैसी सिमिलर सिक्स लैट वाली वर्टिकल स्ट्राइप वाली ग्रिल मिलती है with new Mahindra logo on it. वही पुरानी वाली scorpio में आपको सेवन स्लैट वाली सबसे ज्यादा बढ़िया दिखने वाली ग्रिल मिलती थी। साइड की बात करें तो नई वाली scorpio classic में आपको नॉर्मल वाली scorpio जैसे ही सिमिलर अलॉय व्हील्स मिलते हैं, बस महिंद्रा ने ना उनका थोड़ा बिग ब्रेन यूज किया है और वो अलॉय व्हील्स पर ना थोड़े ब्लैक फिनिश कर दी है, जिससे कि वो अलॉय व्हील्स ना डायरेक्टली टोटली मतलब टोटली डिफरेंट लग रहे हैं। और साइड से तो बस उसमें इतने ही चेंजेस हुए हैं। और बैक साइड की बात करें तो नई scorpio classic में आपको पिलर लाइट्स मिलते हैं जो कि पुरानी वाली scorpio में मिसिंग थे। और लुक्स वाइज देखे ना तो Old Scorpio ही ज्यादा बेटर थी भाई, मेरे को तो ऐसा पर्सनली लगता है। और जो उसकी ग्रिल थी ना उससे उसकी लुक ज्यादा एनहांस हो रही थी। और अब scorpio classic के इंटीरियर की बात करें तो जो नॉर्मल scorpio में आपको उसके इंटीरियर में जो जो सिल्वर कलर के पार्ट्स मिलते थे, इस नई वाली scorpio classic में आपको वो सारे पियानो ब्लैक फिनिश में मिलते हैं। और सबसे ज्यादा डिसअपॉइंटमेंट ना तो मेरे को भाई ये नई scorpio classic की स्क्रीन देखकर हुई है। पुरानी वाली scorpio में तो चलो आपको एक ठीक ठाक सी ही पर महिंद्रा की ओरिजिनल स्क्रीन मिलती थी। ये नई वाली scorpio classic में आपको ऐसी करोल बाग जैसी सिमिलर सी टच स्क्रीन मिलती है, वो ना तो महिंद्रा की और ना तो कौन से कंपनी की। क्या पता महिंद्रा ने क्या सोचकर उसको scorpio classic में डाला है। उसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले और ब्लूटूथ जैसे बेसिक फीचर्स भी नहीं मिलते हैं। दूसरे फीचर्स है एक दो पर भाई आप ही सोचो ना गाड़ी में कौन से फीचर इंपॉर्टेंट होते हैं, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले और ब्लूटूथ। इस नई क्लासिक में आपको वही नहीं मिलता है इसके टॉप वेरिएंट में भी। और इसके सीटिंग ऑप्शंस की बात करें ना तो scorpio classic आपको सेवन और नाइन सीट के ऑप्शन के साथ अवेलेबल है। अब आप बोलोगे नाइन सीट कैसे, तो फर्स्ट और सेकंड रो तो नॉर्मल गाड़ी जैसे ही, पर जो उसकी थर्ड रो रहेगी ना उसमें आपको साइड फेसिंग सीट मिलेंगे। तो उनमें मतलब महिंद्रा कह रहे हैं कि वो जो लास्ट रो वाली सीट है उनमें चार लोग बैठ सकते हैं, तो ऐसा कर कर नाइन सीटर हो गई। और इस scorpio classic में ना आपको एक्सयूवी सेवन डबल ओ जैसा सिमिलर गियरबॉक्स मिलता है, पर वो ना बस आपको इसके टॉप वेरिएंट एस इलेवन में मिलेगा, वो सिक्स स्पीड वाला मैनुअल। और इसका जो लोअर वेरिएंट रहेगा scorpio classic एस, उसमें आपको फाइव स्पीड वाला मैनुअल गियरबॉक्स मिलेगा। और अब क्लासिक के इंजन की बात करें तो इसमें ना आपको महिंद्रा का एवरग्रीन 2.2 लीटर का एमॉक डीजल इंजन मिलता है, जो प्रोड्यूस करता है 130 bhp of power and 300 newton metres of torque. और अगर हम ये इंजन की पावर को देखें ना तो पुरानी वाली scorpio में आपको 140 bhp की पावर मिलती थी, मतलब scorpio classic में वो पावर रिड्यूस कर दी है। और अब इसके प्राइस की बात करें तो देखो जो पुरानी वाली scorpio थी ना उसके बेस वेरिएंट की प्राइस थी 13.3 लाख रुपीज एक्स शोरूम इंडिया। और जो पुरानी वाली scorpio का एस इलेवन टॉप मॉडल था उसकी प्राइस थी 18.18 लाख रुपीज एक्स शोरूम इंडिया। और अभी तक तो ये नई वाली scorpio classic की प्राइस रिवील नहीं हुई है, पर मैंने जितने भी फोरम्स पढ़े और जितने भी ऐसे इसके न्यूज पढ़े ना तो scorpio classic आपको मतलब दो वेरिएंट में मिलने वाली है, एक scorpio classic S और एक scorpio classic S11। तो इसका जो बेस वेरिएंट रहेगा ना उसकी प्राइस 10 लाख से कम रहने वाली है या 10 लाख भी रह सकती है। और जो इसका टॉप एंड वेरिएंट रहेगा S11, तो उसकी प्राइस मतलब करंट वाली जो scorpio है ना उसके S11 जैसे ही सिमिलर रहेगी। तो फिर इतना ही डिफरेंसेस थे पुरानी वाली scorpio और ये नई वाली scorpio classic में। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को प्लीज लाइक करना और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।